प्रदेश में चिनावी सरगर्मिया बड़ी तो जनपत पिलीभीत 127 सदर विधान सबास सीथ पर भी सपा के प्रत्याशी डॉक्टर श्यालेंद्र गंगवार ने प्रचार प्रसार तेज कर दिया है और जनता से जनपत में शहर विधान सबास शेत्र में समूचित विकास करान के लिए समाजवादी पार्टी को वोट करने की अपिल की वहीं जन संपर्क की दौरान मीडिया से भी रूबरू हुए पिली भीच से जिला संबादाता सरवेश कुमार की रिपोर्ट किस चीज का आप कराईनिती माने अपका क्या उद्यस रहेगा जनता की सेवा विश्वार्द भाव से निश्काम भाव से जैसे कि अगले स्यादव जी ने जो हैं उन्होंने अस्री बनाब दीस को यहां पर ही खत्म करने लिए आपको चुना गया आप इसको कितने कारगर उ अधिकतर यही संभावना की जा रही इस पर आप कितने कारगर उत्रेंगे क्या कहेंगे सत्परिशत उत्रेंगे नहीं उत्र चुका हूं सत्परिशत है कि दाख्ट आपने यह डाक्ट्री आप एक अच्छे डाक्ट नहीं प्रिये राजनीति माने का देट रहत नहीं है और राजनीति भी एक सेवा का माध्यम लेकिन एक प्राइबेट डॉक्टर की सेवा करने की एक लिमिटेशन होती इसकी सीमाइं होती है जब अपनी डॉक्टरी में मैंने मरीजों के चुकी मैं एक सर्जन हूँ तो मैंने मरीजों को जब मैं उनकी परिस्थितिया देखता था कि एक आदमी जेम में से 2000 रुपए रखे लाया, पेट में धर्द है, 200-300 रुपए का पर्चा बना, 500-600 का अल्ट्रा साउंड हुआ निकलाई पत्री तो 20-25 रखम जो सुनने में एक बड़े आदमी को बहुत मामूली सी लगती होगी लेकिन मैंने महसूस किया कि किसी की लड़की की शादी रुकी हुई है, किसी का कोई काम रुका हुआ है, किसी को खाद करीदनी, किसी को अभी फसल कटने का और गन्ने के पेमेंट और फसल का इंतिजार करना है तो जब मैं उसकी इंसानियत के नाते में उसकी मासूम आखों में देखता था, तो मुझे लगा कि शायद मैं अभी दो हाथों से सेवा कर पा रहा हूं, राजनीती का दाइरा, उसमें सेवा का दाइरा बहुत बड़ा है, जब हम हजारों हाथों से, जब समाज की सेवा करे सेवा तो आप डाक्टरी लाइन में रहका कर सकते थे समाज सेवा, यह आपने क्यों चुना है, यह मैंने इसलिए चुना कि जैसे पीवी भीत की स्वास सेवाओं का जो बड़ा बदहाल है, वो जब तक एक डॉक्टर ही नहीं उस चीज को करेक्ट करेगा, उसको ठीक करेग दूसरे किसी के बस की बात है नहीं, सिक्षा की इस्तिती की बात करें मैंने बहुत सारी डिग्रिया नहीं, तो सिक्षा की भी इस्तिती को बेहतर करने के लिए उस विधायक का बहुत सिक्षित होना, उच्छित होना अतियाबश्चक है, जो कि मैं हूँ हेसा है अंवान कि आप झेत्र में अगर बिदायक बनने के बाद आपकी प्रात्मिक्टा है कि मेरी प्रात्मिक्ता होगी सबसे पहले छेट के एचार अनारशार ब्रस्टाचार उत्पिल完 तो रोक लगाना जाहें दूसे कोई आदमी उत्पिलें कर रहा है उस पर रोक लगाना और मेरा कोई आदमी अगर कर रहा है तो उसको भी टाइट करके उसको कर सकते थे समार सेवा यह आपने क्यों चुना कि जैसे पिली भीक की स्वास सेवाओं का जो बड़ा बदहाल है वो जब तक एक डॉक्टर ही नहीं उस चीज को करेक्ट दूसरे किसी के बसकी बात मेर और सक्षा की सिक्ष्धी की बात करें मैंने बहुत सारी डिग्रिया नहीं तो सिक्षा की भी इस्तिती को को बेहतर करने के लिए उस बिदायक का बहुत सिक्षित होना अतिआभश्य स्भी कि org और अगर बिदायक बनने के पाद हैं किस यस तो मेरी प्रात्विक्ता होगी सबसे पहले 6 problem अनाचार झ्रष्टाचार उत्मीड़न उसपे रोक लगाना चैने कोई आद्वी नपकर रहा है उसके रोक लगाना और नेरा Ale जब अपनी डॉक्टरी में मैंने मरीजों के चूपी मैं एक सर्जन हूँ तो मैंने मरीजों को जब मैं उनकी परिस्तितिया देखता था कि एक आदमी जेम में से 2000 रुपए रखे लाया पेट में दर्द है 200-300 रुपए का पर्चा वना 500-600 का अल्ट्रा साउंड रुआ निकलाई पत्री तो 20-25,000 रुकम जो सुन्दे में एक बड़े आदमी को बहुत मामूली सी लगती होगी लेकिन मैंने महसूस किया कि किसी की लड़की की शादी रुकी हुई है किसी का कोई काम रुका हुआ किसी को खाद करीदी किसी को अभी फसल कटने का और गन्हे के पेमिंट और फसल का इंतिजार करना है तो जब मैं उसकी इंसानियत के लाते मैं